हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyaan plus पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सहायक लेखाकार व कोषागार भर्ती 2016 की अपडेट के साथ हम आपके सामने हाजिर हैं। कल 25 नवंबर को सहायक लेखाकार व कोषागार की कोर्ट में सुनवाई थी और सुनवाई हुई भी। एक अच्छी अपडेट है आप सभी के लिए कि सुनवाई हुई तो क्या हुआ है, जल्द ही केस समाप्त होगा, हार या जीत होगी। दिसंबर लेकर आएगा 540 परिवारों में खुशखबरी। तो चलिए हम खबर को विस्तार से देख लेते हैं। अगर चैनल पे आप पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो हम बता दें कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा 2016 में निकाली गई भर्ती सहायक लेखाकार कोषागार में कोषागार भर्ती की कोर्ट में चल रही है। यहाँ पे आप सभी के लिए हम बता दें कि कल सुनवाई हुई थी जिसमें अगली तारीख यानी कि 7 दिसंबर दी गई है और 7 दिसंबर को एजी महोदय को, को कोर्ट में चाहे वर्चुअली चाहे फिजिकली उपस्थित रहना अनिवार्य किया गया है। यानी कि यदि वो किसी कोई बहाना लगाते हैं तो उनको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कोर्ट के सामने उपस्थित होना पड़ेगा। वहीं पे हम बता दें कि कल की सुनवाई में एक अच्छी खबर ये निकल के सामने आ रही है कि जो प्रमोशन वाले केस थे उनका केस डिसमिस कर दिया गया है। यानी कि एक तरह से कि 90 परसेंट केस आपका समाप्त हो चुका है और आपकी जीत हो चुकी है। प्रमोशनल वाले जितने भी केस थे उन सभी को डिसमिस कर दिया गया है। कुछ लोगों ने तो पहले ही याचिका वापस ले ली थी ही, लेकिन कुछ लोगों ने याचिका वापस नहीं ली थी, जिस वजह से ये केस पेंडिंग पड़ा हुआ था, इस पर सुनवाई चल रही थी। अब ये ले लिया है, बस इसमें एक भर्ती का पेंच फंसा हुआ है, एक चीज़ का आ, वो जो है कि इसकी क्वालिफिकेशन को नई नियमावली में सूचित बदलाव किया गया है। नई नियमावली में से तो छियानवे प्रतिशत सीधी भर्ती होगी, यानी भर्ती पूरी होने का रास्ता साफ हो गया है। वहीं पे जो पुरानी नई नियमावली में जो वो एलिजिबिलिटी है, एलिजिबिलिटी को चेंज की करने की वजह से पहले B com plus B S C था, अब आल ग्रेजुएट को कर दिया गया है, जिससे कि यही एक रोड़ा बना हुआ है। हालांकि पुरानी भर्ती है तो इस पर ये सारी चीज़ें मामले सामने नहीं आएंगी, तो निश्चित रूप से ये आपको लोगों को अच्छी खबर मिलेगी। पहले नवंबर में ही केस समाप्त होने वाला था, लेकिन एक लंबी डेट लगने की वजह से ये केस सुनवाई कंप्लीट नहीं हो पाया, लेकिन सात दिसंबर को इसकी अंतिम हियरिंग हो सकती है। इसीलिए एजी महोदय को कोर्ट ने सात तारीख को किसी भी हालत में उपस्थित रहने के लिए कहा है, यानी कि सात तारीख को इसका फैसला भी आ सकता है। तो दिसंबर लेकर आए आ सकता है 540 परिवार के लिए खुशखबरी। ये जल्दी केस समाप्त होगा। हार जीत का सवाल ही नहीं है। हार जीत का सवाल इसलिए नहीं कि प्रमोशन वाले जिनका प्रमोशन होना था वो पहले ही प्रमोट हो चुके हैं, तो वो तो जीत ही चुके हैं। अब बचे हैं अभ्यर्थी। यदि अभ्यर्थियों कोर्ट से जीतते हैं तो इनके लिए एक बड़ी खुशखबरी होगी। तो ये रही कुछ अपडेट आपके लिए। सात बाकी सात दिसंबर का हम इंतज़ार करेंगे कि क्या होता है कोर्ट में। इसकी अभी जो है डिटेल्स हियरिंग अपलोड नहीं हुई है, जब अपलोड होगी तो हम आपको वो चैनल के माध्यम से सूचित कर देंगे। तो ये रही आप सभी के लिए वीडियो। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।